क्या आपने खाई है इतना खस्ता और स्वादिस्ट ना मावा ना चासनी फिर भी अंदर तक इतना ज़्यादा खस्ता और स्वादिस्ट बनती है आपकी ये सूजी गुजिया तो आज मैं आपके लिए ले कर आए हूँ होली स्पेसल बहुत ज़्यादा खस्ता और स्वाधिस एक दम मावे जासा फ्लेवर और टेक्शर के साथ सूजी की गुजिया जिससे बनायना बहुत ज़्यादा आसान है इसे हम फटाफट से जटपट से तयार करेंगे तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं घर में रखी बेसिक चीजों से फटाफट से इतना खस्तेदार गुजिया को हम क्या से बना सकते हैं अगर आप इस चैनल पे निउव आए हैं फ्रेंज क flourish on के अगर आप चाहत तो फ्रेंज घीसा हुआ नारियल का भी हम इस तरह से लगतार चलाते हुए दो से तीन मिनट के अंदार इसे आसानी सब भूल लेना है तो यह लो फ्लेम पे एकदम इस तरह से चलाते विए नारियल को में हलका सब भूल लेना है तो यह देखें फ्रेंज नारियल को चलाते विए मैंने हलका सब भूल लिये हैं और आप देख सकते हैं हमारा जो नारियल हो हलका सब ब्राउन हो गया तब यहाँ पे हम ग्यास को ऑफ कर देंगे और इसे हम किसी अलग गज्ऑ में निकाल लेते हैं तो यह देखिये ज़िए सब्सेज और ओर श्तिनला में रखते हैं तब यहाँ सेम हम और कड़ाई चढ़ाएंगे तब इसमें आट करेंगे एक से दो चमच के करीब घी जब आपका घी एकदम अच्छे से मेल्ट हो जाए तब इसमें हम एट करेंगे एक कप के करीब बारिक वाले सूजी सूजी आप कोई भी ले सकते हैं तो कड़ाई में हम सूजी को भी डाल कर एकदम बढ़ियां से लगतार चलाती हुए भूनेंगे अगर वजन से देखे तो मैंने याप डेर सूजी लिया है तो इसे भी हम लो टू मीडियम फ्लेम पे सूजी को एकदम बढ़ियां से चलाती हुए भूनेंगे जब तक यह अच्छे से हलका ब्राउन ना हो जाए तब तक हमें इसे चलाती हुए भूनना है अगर आप इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो जो आपकी सूजी है वो ज़्यादा जल जाएगी और एकदम मावे जैसा फ्लेवर इसमें बिल्कुल भी नहीं आपाएगी तो इसे हम मध्यम आच में कंटिन्यू चलाती हुए इस तरह से भूनेंगे तो यह देखे सूजी का कलर चेंज होने लगा है यहाँ पर सूजी को हम थोड़ी देरे के लिए और भून लेंगे जिससे कि हमारे जो सूजी और ब्राउन हो जाए तो यह देखे सूजी को मैंने एकदम बढ़िया से भून लिया है और आप देख सकते हैं सूजी हमारा हलका सा ब्राउन हो गया है तो सूजी में हम यहां पर थोड़ा से इस तरह से पानी डाल देते हैं और इसे हम हलका से चलाती में मिला लेंगे तो सूजी में हम थोड़ा सा अधा कप के करीब इसमें पानी डाल देंगे और इसे चलाती में बढ़ियां से भुनेंगे तो आप देखेंगे सूजी आपकी बहुत ही जल्दी भुन जाती है तो बस सूजी को इस से ज़्यादा और डार्क नहीं करना है तो यह ग्यास का फिलेम बिल्कुल आफ कर देंगे तो इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे तो यह यह देखें सूजी हमारा ठंडा हो गया है और मैंने इसे किसी अलग सा बाउल में निकाल लिया है तब इसमें हम बाकी के चीज़े अब इसमें आट कर लेते हैं तब सबसे पहले इसमें हम डाल देंगे यह रोस्ट किया हुवा कोकोनट पाउडर यानि के नारियल का बुरादा जो इसका फ्लेवर इसमें से बहुत ही बहतरीन आती है और शाथ में दो बड़ा चमब जितना इसमें सूगर पाउडर आट करेंगे तो इसमें पीसी हुई चीनी इसमें यूज करेंगे तो आप इसमें नर्मल चीनी भी ले सकते हैं पीसी हुई चीनी आपकी सभी चीजों में एक दम बढ़ियां से मिक्स हो जाती है तब इसमें थोड़ा सा पिस्ता और काजू बदाम का क्रस किया हुआ इसमें आड़ करेंगे और थोड़ा सा फ्लेवर के लिए हम इसमें लाइची पाउडर डाल देते हैं जो इसे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आती है तो अब सभी चीजों को इसमें बढ़ियां से मिक्स करेंगे अगर आप चाहे तो इसमें किस्मिस वगेरा एड़ कर सकते हैं या फिर अगर आप चाहे तो बिना ड्राइफ रोड से डाले इसमें सूजी से भी बना सकते हैं तो यहां सबी चीजों को एकदम बढ़ियां से मिला लिया है तो हमारी गुजिया के लिए स्टफिंग बिल्कुल रेडी है तो यहां पे गुजिया को बनाने के लिए डो बनाकर बिल्कुल रेडी कर लेते हैं तो उसके लिए मैंने यहापे दो कब इस तरह से मैदा लिये हैं अगर वजन से देखे तो मैंने यहापे देड़ सु गिराम के करीब इस तरह से मैदा लिये हैं तो यह गुजिया को थोड़ा सा खस्ता और क्रिस्पी सा बनाने के लिए हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम घी जो है एकदम बणियां से मिक्स हो जाए तो लगबग यहां पर हमें दो मिनिट तक इसी तरह से लगतार मिलाना है जिससे कि गुजिया हमारा बहुत ही ज्यादा अंदर से खस्ता बनती है तो गुजिया को खस्ता बनाने के लिए इसे अच्छे से मिक्स करना बहुत ही तो यहां पे ध्यान रही आटे को हमें नरम नहीं गुतना है तो यहां पे थोड़ा सा हाट डो लगाएंगे तो यह देखिए आटे को इस तरह से मसलती हुई हमने चिकना कर लिया है तो यह देखिए इस तरह से थोड़ा से स्मूध थोड़ा सा हाट डो इस तरह से हमें तयार करना है तब यहां पर हम आटे को 10-15 मिनिट के लिए नहीं धुक्षत देंगे इस तरह से हमे जाता है अच्छा से फूल कर सफ्ट जाएगा तो यह देखिए 15 मिनिट बाद हमारा जो आटा हे अच्छा से फूल कर स्वाप्ट हो गया है तो इसे हम एक बार और इस तरह से मसलती हुए चिकना कर लेंगे, तब इसकी हम दो से तीन छोड़ी छोड़ी लोई बना कर तयार कर लेंगे, जितने के हम पूरी बनाते हैं, तो इसे हम हतेलियों पर रखकर इसमूद सा लोई इस तरह से हम बना कर तयार करेंगे, तब इसके हम छोड़ी छोड़ी पूरी के तरह लोई को हम बेल लेंगे तो यहां लोई को बेलने के लिए सुखा आठा या फिर ओईल का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो यह देखे पूरी के तरह मैंने बेल लिया है तो इसकी ठीकनेस नजदा बड़ा नजदा छोटा रखना है एक दम पूरी के तरह इससे छोटा-छोटा बेलना है तो यहां पे हम एक गुजिया को बनाने के लिए साचा लेंगे और इसकी उपर हम इस साचाब पूरी रखेंगे और यह देखे एक गुजिया कीतना सुंदर और बढ़िया से बनी है तो एक गुजिया को मैं अपने हाथों से बना कर दिखाती हूँ तो सबसे पहले हम पूड़ी के तारा एक दम बढ़िया से बे ले ज़े तो बहुत ईजी सा प्रोसस लगता है गुजिया को बनाना तब करेंगे तक यह बिल्कुल भी खुले नहीं तब इसके किनारे को पुड़ा दवा कर बंद करना है नहीं तो विल में जाकर खुल सकती है तब इसके हम फोल्ड करते हुए इस तरह से हम घुमाते जाएंगे बहुत ही आसानी से हो जाता है इसे बनाना तो यह देखे बना है ना असान से रसिपी को फटा-फट से जरूर बनाईए तो सूजी गुजिया को आप बहुत यह असानी से घर में बना सकते हैं तब यहां गुजिया को हम ओल में डालते जाएंगे तो यहां पे ध्यान रहें फ्रेंस गुजिया को डालते टाइम ओल आपका ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए ऑईल का टेंप्रेचर एकदम लो रहना चाहिए तब ही आपकी जो गुजिया है अंदर तक एकदम खस्ता और क्रेस्पी दार बनेगी तो यहां पर फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे अगर आप अपने गुजिया को हाई फिल्म या मीडियम फिल्म फिल्म पे फ्राइ करेंगे तो आपकी कुझिया है उपर-उपर से बवल सी आ जाएगी और गुजिया आपकी खस्ता नहीं बन पाएगी और इसरी आपकी गुजिया देखने में भी बढ़िया नहीं लगती है जब हमारी गुजय एक साट सीख जा तब इसके साइट को हम इस तरह से चेंज कर देंगे तो गुजया को आप एक दम लो फिलिम पे एक दम बढ़ियां से फ्राई कीजें तो यहां को हम हलका सा बादामी कलर आ जा तब तक हमें इसे फ्राई करना है तब इसे हम अलट पलट कर कि गुज्या को इस्तरह से हम fry करेंगे तो यह गुज्या को जो fry करने वाला प्रोसर से फ्रेंज बिल्कुल लो फ्लेम पे यां गुजिया को इस तरह से फ्राई करना है नहीं तो आपकी जो गुजिया है वो खस्तेदार नहीं बन पाएगी तो इस बात का ध्यान रहें तो यह देखी अलट पलट करके एकदम बढ़ियां से फ्राई कर लिए हैं तो यह देखी किन वेज की भी हमारी गुजिया एकदम फटा-फट से तयार हो गई है तो अंदर से बहुत खस्ता क्रिस्पी श्वादिस्ट एकदम पॉफिक्ट आपकी सूजी की गुजिया बनी है तो आप देख सकते हैं तो यह लिजे फ्रेंस होली स्पेसल आपके लिए फुली-फुल सूजी की गुजिया देख सकते हैं बिल्कुल बनकर तयार हो गई है तो देख सकते हैं अंदर से बहुत खस्ता क्रिस्पी श्वादिस्ट आपकी सूजी की गुजिया बनी है आप इसे महीनों इस्टोर करके खा भी सकते हैं यह आपकी गुजिया बिल्कुल भी खराब नही होती है स्वाद इतना बढ़िया कि आप रुख भी नहीं पाएंगे बहुत ज़्याद स्वादिस्ट और खस्ता बनती है आपकी ये गुजिया तो आप इसे महीनों इस्टोर करके रख सकते हैं बिल्कुल भी खराब नहीं होगी और मुझे कॉमेंट वक्स में बताना क्लिक कर लीजेगा